Hello friends, welcome to my part Sala और officially हम कह सकते हैं कि date exam की आ चुकी है CGLT की वैसे अभी देखा जाए तो ये notice आपको website पर नहीं मिलेगी बट हम ये मान सकते हैं कि अब हम इसके base पे अपनी तयारी कर सकते हैं exam की date वही है जो हम लोगों ने पहले भी discuss किया था वीडियो आ चुका है कि आपका जो tier 1 exam होने वाला है वो 1 December to 13 December होने वाला है और इसके base पे हम इस वीडियो में जानेंगे कि क्या हमें अपनी पढ़ाई की strategy रखनी है किस वे से हम अपना रोड मैप पूरा देखेंगे जिससे हम तयारी करें और हम एक अच्छाई score करें आप ये बिल्कुल मत सोचिए कि इस बार qualifying है क्योंकि आपको समझना है कि slabas तो दोनों tier का same ही है और अगर slabas same है तो इसी वे से आपको तयारी अपनी continue रखनी है क्योंकि वो आपको means में भी फायदा देने वाला है मैं आपको बताना चाहूंगा जैसे हमारी date जो है वो 1 December से 13 December है तो हमारे पास day कितने है 30 days अब 30 days की strategy हम क्या रखेंगे कि हमें first day एक मौक देना है आप आज से ही सोच लीजिए कि कोई भी ऐसा दिन नहीं होना चाहिए जब आप मौक ना दे और जिसके पास time ज्यादा है जिसको लग रहा है कि उसकी तैयारी ज्यादा अच्छी है उसको ज्यादा मौक भी वो दे सकता है दो मौक भी दे सकता है analysis बहुत important है मौक का दूसरी important चीज है कि math में हमें पता है हमारे कितने chapter है 30 chapter near about इतने ही chapter है तो परड़े हमें एक chapter कर revision करना है जो भी आप notes बना चुके है उसके base पे आपको revision करना है बाकी हम लोग thousand question series पढ़ ही रहे हैं अचसे एक सन्ने काफी सारी classes ले रखी है तो जिसने नहीं किया है वो series जाके आप पढ़िए उसके आप proper notes बनाईए उतने अगर आपने question कर लिए ये thousand question उसी हिसाब से designed है कि हम अगर ये thousand question कर लेते हैं तो हमारा whole syllabus cover होगा दूसरा जैसर भी आपको पढ़ा रहे है hundred golden rules पढ़ा चुके हैं प्लेलिस्ट बनी हुई है आपको hundred golden rules देखना है उससे आपका पूरा इंगलिस का grammar वाला section cover हो जाएगा और practice classes भी चल रही है बाकी मैं बताना चाओंगा vacancies आप लोगों को पता है 37,000 vacancies है जो की बहुत ज़्यादा है इस हिसाब से आप इसको एकदम ऐसे ले के चले कि qualifying आपको नहीं समझना आपको अच्छे से पढ़ना है जितने भी ये 30 days बचे हैं आपको इसी हिसाब से पढ़ना है बाकी सारी ची चीज़े discuss करेंगे और तब तक के लिए आप सभी को जाहिन